नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Harry education news के अंदर। दोस्तों, पंचायती राज LDC भर्ती 2013 की प्रत्येक जिले की अनुमानन कट ऑफ तैयार की गई है और यह cut off district wise full cut off तैयार की गई है और इसके अंदर तमाम अभ्यर्थी, बोनस अभ्यर्थी व फ्रेशर अभ्यर्थियों को अलग अलग डिवाइड करके बताया गया है और प्रत्येक जिले की अनुमानन कट ऑफ आप सभी अभ्यर्थियों के कहने पर हमारी टीम व विशेषज्ञों द्वारा जानकारी लेकर यह कट ऑफ तैयार की गई है। और इस कट ऑफ को तैयार करने में बहुत ही मेहनत लगी है, क्योंकि हम तमाम भर्तियों की कट ऑफ तैयार करते हैं, लेकिन उन भर्तियों की तो कट ऑफ एक ही दिन में हो जाती है, लेकिन इसकी कट ऑफ तैयार करने के अंदर हमको चार से पाँच दिन लगे, क्योंकि तमाम यह भर्ती बहुत ही पुरानी भर्ती हो चुकी है। 2013 की भर्ती और 2021-22 शुरू होने वाला है। लगभग नौ या दस साल के अंतराल के बाद में इसके डाटा उपलब्ध करवाए हुए तमाम विशेषज्ञ, फ्रेशर अभ्यर्थी और बोनस अभ्यर्थी जो इस भर्ती के अंदर ज्वाइनिंग ले चुके हैं, उन अभ्यर्थियों से भी संपर्क किया और तमाम अभ्यर्थियों से संपर्क करने के बाद में हमने यह कट ऑफ तैयार की गई है और पूरी कट ऑफ हम आपको आगे बताते हैं। दोस्तों दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था, पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा होने वाला है और आप वीडियो देखते देखते यह भूल जाते हो कि चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। दोस्तों, इसके अंदर आपके डिस्ट्रिक्ट्स में कितने परसेंटेज बन रहे हैं वह आपके कितने नंबर बन रहे हैं, एक तो मैं आपको फॉर्मेट बता देता हूं कि फ्रेशर व बोनस वाले, जैसे फ्रेशर वालों बंदों के 30 परसेंटेज बोनस अंक नहीं जुड़ेंगे और उनका रिजल्ट निकालने के लिए उनको बारहवीं के परसेंटेज इंटू सत्तर बटा सौ के अंदर से फ्रेशर वाले अभ्यर्थी अपना नंबर निकाल सकते हैं। और बोनस अभ्यर्थियों की बात करते हैं तो ट्वेल्थ के परसेंटेज इंटू सत्तर बटा सौ प्लस बोनस अंक जोड़ते हुए वह अपने नंबर काउंट कर सकते हैं। और पूरी District wise कट ऑफ में वीडियो के अंदर आप अपने नंबरों को देख सकते हैं कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। और दोस्तों, ये है पूरी District wise cut off, भरे गए पद व बचे हुए पद व अनुमानित कट ऑफ बताएंगे।
कुल पद।
तो साथियों, पहले है अजमेर। अजमेर में कुल पदों की संख्या है पाँच सौ नवासी और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है दो सौ उनचालीस, बचे हुए पदों की संख्या है तीन सौ पचास। व अनुमानित कट ऑफ की बात करें तो जनरल की साठ परसेंट, ओबीसी की अट्ठावन परसेंट, एससी की पचपन परसेंट व एसटी की पचास परसेंट है। वहीं अलवर की बात करें तो कुल पदों की संख्या एक हज़ार पाँच, भरे हुए पदों की संख्या चार सौ साठ, बचे हुए पदों की संख्या पाँच सौ पैंतालीस। यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की अट्ठावन परसेंटेज, ओबीसी की चौवन परसेंट व एससी की इक्यावन परसेंट व एसटी की पचास परसेंट रह सकती है। और बात करते हैं आगे बांसवाड़ा की, तो, तो साथियों बांसवाड़ा में कुल पदों की संख्या थी छः सौ इक्यावन, भरे हुए पदों की संख्या थी चार सौ छियासठ, बचे हुए पदों की संख्या एक सौ पचासी। वह यहाँ की अनुमानन कट ऑफ जनरल की पचपन परसेंटेज, ओबीसी की पचास परसेंट, एससी की छियालीस परसेंट व एसटी की चौवालीस परसेंट रह सकती है। आगे जिला आता है बाड़मेर। बाड़मेर में कुल पदों की संख्या है चार सात सौ सत्तानवे और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है तीन सौ बाईस।
और बचे हुए पदों की संख्या चार सौ पचहत्तर। तो यहाँ की अनुमानन कट ऑफ जनरल की पचपन परसेंटेज व ओबीसी की तिरपन परसेंटेज व एससी की इक्यावन परसेंट व एसटी की अड़तालीस परसेंट रह सकती है। और साथियों बारह की बात करते हैं तो बारह के अंदर कुल पदों की संख्या है चार सौ इकसठ, यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या एक सौ पचहत्तर, बचे हुए पदों की संख्या दो सौ छियासी और अनुमानन कट ऑफ जनरल की पचपन परसेंटेज, ओबीसी की बावन परसेंट, एससी की इक्यावन परसेंट व एसटी की उनपचास परसेंट रह सकती है। और भरतपुर की बात करते हैं तो भरतपुर के अंदर सात सौ तिरासी कुल पद भरे गए हैं और भरे हुए पदों की संख्या है तीन सौ तैंतालीस, बचे हुए पद है चार सौ पैंतीस और यहाँ के अनुमानन कट ऑफ जनरल की पचपन परसेंट रह सकती है, ओबीसी की चौवन परसेंट रह सकती है और एससी की बावन परसेंट रह सकती है और एसटी की इक्यावन परसेंट रह सकती है। और दोस्तों आगे आपको मैं प्रत्येक जिले की पूरी डिटेल वाइज कट ऑफ बता देता हूँ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं यह बता देता हूँ कि यह एक हमारे द्वारा तैयार की गई कट ऑफ है। कोई भी अभ्यर्थी से अगर जिन अभ्यर्थियों का नंबर नहीं आ रहा वह निराश ना हो, क्योंकि यह एग्जैक्ट कट ऑफ नहीं है। एग्जैक्ट कट ऑफ तो मैं क्या भगवान ही नहीं बना सकता। एग्जैक्ट कट ऑफ अगर इसके अनुमानन रहेगी या तो एक परसेंट, एक या दो परसेंट ऊपर रहेगी या एक दो परसेंट नीचे रहेगी, और हमारे अनुमान से तो एग्जैक्ट कट ऑफ इन नंबरों से दो तीन परसेंट डाउन ही रहेगी। और आगे जिले की बात करते हैं, भरतपुर के बाद रह सकती है। दौसा, दौसा में कुल पदों की संख्या थी चार सौ पचहत्तर और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है एक सौ तिरपन और खाली पदों की संख्या की बात करते हैं तो तीन सौ बाईस पद खाली है दौसा के अंदर। और यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की उनपचास परसेंटेज और ओबीसी की सैंतालीस परसेंट, एससी की छियालीस परसेंटेज व एसटी की तिरालीस परसेंट रह सकती है। धौलपुर, धौलपुर में कुल पदों की संख्या थी साथियों तीन सौ सत्ताईस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या एक सौ तैंतालीस और खाली पदों की संख्या है एक सौ चौरासी। यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की उनपचास परसेंटेज, ओबीसी की सैंतालीस परसेंटेज और एससी की पैंतालीस परसेंट व एसटी की चौवालीस परसेंट रह सकती है। डूंगरपुर, डूंगरपुर में कुल पदों की संख्या थी चार सौ निन्यानवे और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है दो सौ अड़तालीस, खाली पदों की संख्या है दो सौ एक। यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की अट्ठावन, ओबीसी की छप्पन, एससी की पचपन व एसटी की बावन परसेंट रह सकती है डूंगरपुर की। गंगानगर, गंगानगर में कुल पदों की संख्या थी छह सौ सतहत्तर और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या तीन सौ इक्कीस और बचे हुए पदों की संख्या तीन सौ छप्पन। यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की साठ, ओबीसी की अट्ठावन व एससी की छप्पन व एसटी की तिरपन परसेंट रह सकती है। और साथियों आगे हम बात करते हैं हनुमानगढ़ की। और साथ ही मैं आपको बता देता हूँ कि अगर किसी भी अभ्यर्थी को किसी भी प्रकार की समस्या है तो सभी अभ्यर्थी वीडियो देखने के बाद एक बार कमेंट जरूर करना और सभी अभ्यर्थी अपने डेटा बताना, क्योंकि मैं सभी अभ्यर्थियों का डेटा कंटिन्यू बैठ के दो चार घंटा तक सभी अभ्यर्थियों का डेटा देखूंगा, क्या क्या उन्होंने कमेंट किया, सभी का रिप्लाई दूंगा। और साथियों आगे बात करते हैं हनुमानगढ़ की। तो हनुमानगढ़ में कुल पदों की संख्या थी पाँच सौ पैंतीस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है दो सौ अड़तीस और खाली पदों की संख्या है अभी दो सौ सत्तानवे।
और यहाँ पर जनरल की कट ऑफ इक्यावन परसेंट, ओबीसी की उनपचास व एससी की अट्ठावन व एसटी की छियालीस परसेंटेज रह सकती है। जयपुर की बात करते हैं तो जयपुर में कुल पदों की संख्या थी एक हज़ार पैंतीस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या तीन सौ चौहत्तर व खाली पदों की संख्या छः सौ इकसठ। यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की साठ परसेंट, ओबीसी की उनसठ परसेंट, एससी की अट्ठावन परसेंट व एसटी की छप्पन परसेंट रह सकती है। जैसलमेर, जैसलमेर में कुल पदों की संख्या थी दो सौ तिहत्तर साथियों और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है अड़सठ व खाली पदों की संख्या है दो सौ पाँच। और यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की पचास परसेंट, ओबीसी की सैंतालीस परसेंट व एससी की पैंतालीस परसेंट व एसटी की चौवालीस परसेंट रह सकती है। भीलवाड़ा की बात करते हैं तो भीलवाड़ा में कुल पदों की संख्या थी आठ सौ पंद्रह और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या दो सौ अट्ठासी व खाली पदों की संख्या पाँच सौ सत्ताईस। और यहाँ की अनुमानन कट ऑफ जनरल की इकसठ परसेंट रह सकती है, ओबीसी की अट्ठावन परसेंट, एससी की पचपन परसेंट व एसटी की तिरपन परसेंट रह सकती है। बीकानेर, बीकानेर के साथियों कुल पदों की संख्या थी चार सौ सड़सठ और यहाँ पर खाली भरे हुए पदों की संख्या बता देता हूँ एक सौ अड़तालीस बीकानेर में भरे हुए पदों की संख्या और खाली पदों की संख्या तीन सौ उन्नीस। और यहाँ पर जनरल की अनुमानन कट ऑफ छप्पन, ओबीसी की तिरपन, एससी की बावन व एसटी की उनपचास परसेंट रह सकती है। बूंदी की बात करते हैं तो बूंदी में कुल पदों की संख्या थी तीन सौ बासठ और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है एक सौ तिरपन व खाली पदों की संख्या दो सौ उनपचास। और यहाँ पर अनुमानित कट ऑफ जनरल की इक्यावन, ओबीसी उनपचास, एससी की अड़तालीस व एसटी की छियालीस परसेंट रह सकती है। अब बात करते हैं चित्तौड़गढ़ की, तो चित्तौड़गढ़ के साथियों छह सौ पच्चीस पदों पर पच्चीस पद थे और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है एक सौ छब्बीस व खाली पदों की संख्या है चार सौ निन्यानवे। यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की बावन परसेंट रह सकती है, ओबीसी की इक्यावन परसेंट, एससी की अड़तालीस परसेंट व एसटी की चौवालीस परसेंट रह सकती है। चूरू, चूरू में कुल पदों की संख्या थी पाँच सौ सत्ताईस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या एक सौ छिहत्तर व खाली पदों की संख्या तीन सौ इक्यावन। यहाँ की अनुमानन कट ऑफ जनरल की इक्यावन परसेंट रह सकती है, ओबीसी की पचास परसेंट, एससी की अड़तालीस परसेंट व एसटी की सैंतालीस परसेंट रह सकती है चूरू की। दौसा की बात करते हैं, दौसा में कुल पदों की संख्या थी साथियों चार सौ पंद्रह और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या एक सौ तिरपन व खाली पदों की संख्या तीन सौ बाईस। यहाँ की अनुमानन कट ऑफ की बात करते हैं तो दौसा की जनरल की उनपचास परसेंटेज, ओबीसी की सैंतालीस परसेंटेज, एससी की छियालीस परसेंट व एसटी की तैंतालीस परसेंट यहाँ पर रह सकती है। आगे बात करते हैं जालोर की, तो जालोर की बात करते हैं तो जालोर के में कुल पदों की संख्या पाँच सौ पैंसठ और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या एक सौ अड़तालीस, खाली पदों की संख्या चार सौ सत्रह। वह यहाँ के कट ऑफ की बात करते हैं जालोर की, तो यहाँ पर जनरल की अड़तालीस परसेंट रह सकती है, ओबीसी की सैंतालीस परसेंट रह सकती है, एससी की तैंतालीस परसेंट और एसटी की इकतालीस परसेंट रह सकती है। झालावाड़, झालावाड़ में कुल पदों की संख्या थी पाँच सौ पैंतीस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या एक सौ इक्यानवे, खाली पदों की संख्या तीन सौ चौवालीस। और यहाँ की अनुमानन कट ऑफ जनरल के सत्तावन परसेंट, ओबीसी की छप्पन परसेंट, एससी की तिरपन परसेंट व अड़तालीस परसेंट हो सकती है साथियों। और आपको इसी क्रम में सभी जिलों की बात करते हैं तो पहले झुंझुनू की बता देते हैं। दोस्तों झुंझुनू में कुल पदों की संख्या थी छह सौ तेरह और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या तीन सौ तिरपन व खाली पदों की संख्या दो सौ उनसठ।
साथियों, यहाँ पर झुंझुनू की मैं आपको अनुमानित कट ऑफ बता देता हूँ कि झुंझुनू की कट ऑफ सबसे हाई रहती है। झुंझुनू की कट ऑफ में यहाँ पर जनरल की कट ऑफ रह सकती है झुंझुनू में बासठ, ओबीसी की इकसठ व एससी की साठ परसेंट व एसटी की सत्तावन परसेंटेज रह सकती है। और साथ ही मैं यह भी बता देता हूँ कि यह कट ऑफ कम भी हो सकती है, क्योंकि तमाम जो अभ्यर्थी 2013 के एलडीसी भर्ती के अंदर जिन अभ्यर्थी टॉपर में थे वो भर्ती, वो अभ्यर्थी अभी दूसरी वैकेंसियों के अंदर भी वो जॉब लग चुके हैं, तो नीचे बचे हुए अभ्यर्थियों को कट ऑफ के अंदर काफ़ी फायदा हो सकता है। और साथियों, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि तमाम एलडीसी से रिलेटिव सभी खबरें आपको सबसे पहले यहीं पर मिलती है। साथियों, आगे बात करते हैं हम जोधपुर की। जोधपुर के अंदर कुल पदों की संख्या थी 723 और भरे हुए पदों की संख्या थी यहाँ पर दो सौ अड़सठ और खाली बचे हुए पदों की संख्या 455। यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ की बात करते हैं तो अनुमानन कट ऑफ जनरल की उनसठ परसेंटेज, ओबीसी के अट्ठावन परसेंटेज, एससी के पचपन परसेंट व एसटी के पचास परसेंट रह सकती है। कोटा, कोटा में कुल पदों की संख्या थी तीन सौ सैंतीस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है एक सौ तिरपन, खाली बचे हुए पदों की संख्या है एक सौ चौरासी। और यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ की बात करें तो कोटा के अंदर जनरल की इक्यावन परसेंट रह सकती है, ओबीसी की पचास परसेंट रह सकती है, एससी की अड़तालीस परसेंट रह सकती है, वहीं एसटी की चौवालीस परसेंट रह सकती है। नागौर, नागौर में कुल पदों की संख्या थी साथियों नौ सौ इकहत्तर पदों की संख्या थी नागौर के अंदर और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या तीन सौ अठहत्तर व खाली पदों की संख्या अभी भी पाँच सौ तिरानवे है। और यहाँ की अनुमानन कट ऑफ जनरल की इक्यावन परसेंट, ओबीसी की पचास परसेंट, एससी की उनपचास परसेंट व एसटी की तैंतालीस परसेंट रह सकती है। बात करते हैं साथियों पाली की, तो पाली के अंदर कुल पदों की संख्या थी छह सौ पचासी और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या दो सौ छब्बीस व खाली पदों की संख्या चार सौ उनसठ। तो पाली की अनुमानन कट ऑफ की बात करते हैं तो साथियों पाली की अनुमानन कट ऑफ जनरल की चौवन परसेंट, ओबीसी की तिरपन परसेंट व एससी की इक्यावन परसेंट व एसटी की अड़तालीस परसेंट रह सकती है। राजसमंद, राजसमंद में कुल पदों की संख्या थी साथियों चार सौ तैंतालीस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है एक सौ सत्रह और खाली बचे हुए पदों की संख्या है तीन सौ छब्बीस। और यहाँ की राजसमंद की अनुमानन कट ऑफ की बात करते हैं तो यहाँ पर जनरल की सैंतालीस परसेंट, ओबीसी की छियालीस परसेंट, एससी की चौवालीस परसेंट और एसटी की चालीस परसेंट रह सकती है। सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर में कुल पदों की संख्या थी चार सौ उन्नीस और यहाँ पर की भरे हुए पदों की संख्या एक सौ पैंतालीस और खाली पदों की संख्या है सवाई माधोपुर में दो सौ चौहत्तर। और आगे यहाँ सवाई माधोपुर की कट ऑफ की बात करते हैं तो जनरल की यहाँ पर बावन परसेंट कट ऑफ रह सकती है और अड़तालीस परसेंट ओबीसी की, सैंतालीस परसेंट एससी की व पैंतालीस परसेंट एसटी की रह सकती है। सीकर, सीकर की बात करते हैं तो साथियों सीकर के अंदर छह सौ पचानवे कुल पद थे और इस सीकर के भरे हुए पदों की संख्या दो सौ पचानवे है और यहाँ पर सीकर में खाली पदों की संख्या चार सौ है और सीकर की अनुमानन कट ऑफ साठ परसेंट जनरल की, इकसठ परसेंट।
ओबीसी की उनसठ परसेंटेज, एससी की व चौवन परसेंट एसटी की रह सकती है। सिरोही, सिरोही में कुल पदों की संख्या थी तीन सौ सत्ताईस और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या सड़सठ व खाली पदों की संख्या दो सौ साठ। और यहाँ पर अनुमानन कट ऑफ जनरल की इक्यावन परसेंट, ओबीसी की पचास परसेंट व एससी की सैंतालीस परसेंट व एसटी की छियालीस परसेंट रह सकती है। और इसी कड़ी के अंदर साथियों आपको यहाँ पे बचे हुए जिलों और टोटल पदों की संख्या भी पूरा बताते हैं वर्णन के साथ। साथियों टोंक, टोंक के अंदर कुल पदों की संख्या थी चार सौ नवासी और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है दो सौ पच्चीस और खाली पदों की संख्या है दो सौ चौंसठ। और यहाँ के अनुमानन कट ऑफ की बात करते हैं तो अनुमानन कट ऑफ जनरल की बासठ परसेंट, ओबीसी की इकसठ परसेंट रह सकती है, वहीं एससी के सत्तावन परसेंट व एसटी की छप्पन परसेंट रह सकती है। उदयपुर, उदयपुर की बात करते हैं तो उदयपुर में कुल पदों की संख्या थी नौ सौ सत्तासी और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है चार सौ सत्तावन व खाली पदों की संख्या पाँच सौ नब्बे। उदयपुर की अनुमानन कट ऑफ जनरल की उनपचास परसेंट, एस सी की सैंतालीस परसेंट और ओबीसी की सॉरी ओबीसी की सैंतालीस परसेंट व एससी की छियालीस परसेंट व एसटी की इकतालीस परसेंट रह सकती है। करौली, करौली में कुल पदों की संख्या थी चार सौ इकहत्तर और यहाँ पर भरे हुए पदों की संख्या है एक सौ छत्तीस और खाली पदों की संख्या की बात करते हैं तो तीन सौ पैंतीस खाली पद है। वह अनुमानन कट ऑफ करौली की जनरल की इक्यावन परसेंट, ओबीसी की पचास परसेंट, एससी की छियालीस परसेंट व एसटी की चौवालीस परसेंट रह सकती है। प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ में कुल पदों की संख्या तीन सौ उनतीस है। यहाँ पर खाली भरे हुए पदों की संख्या एक सौ चौहत्तर व अनुमानन, अनुमानन कट ऑफ प्रतापगढ़ की बात करते हैं तो साथियों जनरल की बासठ परसेंट, ओबीसी की साठ परसेंट व एससी की अड़तालीस परसेंट व एसटी की छप्पन परसेंट रह सकती है। दोस्तों यह हमारे द्वारा तैयार की गई पूरी अनुमानन कट ऑफ LDC भर्ती 2013 की यह कट ऑफ है और कुल पद इसके अंदर बचे पद भरे हुए पदों की संख्या थी उन्नीस हजार चार सौ बानवे और जिन अभ्यर्थियों को भर गए हैं पद उनकी संख्या बची है अब सात हजार सात सौ नब्बे अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग मिल चुकी है इसके अंदर। और अब खाली पदों की संख्या की बात करते हैं तो खाली पद इसके अंदर भर्ती के अंदर करीबन दस हजार के करीबन खाली पद अभी भी बचे हुए हैं और इन दस हजार पदों पर अब इस भर्ती को पूरा होना है और अब ये दस हजार पदों पर भर्ती पूरी होगी तो इन तमाम अभ्यर्थियों को रोजगार मिलेगा और जो अभ्यर्थी फ्रेशर हुआ है, बोनस अभ्यर्थी है, वो इस मेथड से अपना परसेंटेज बेस पर निकाल सकते हैं। और साथियों आगे बढ़ने से पहले मैं ये भी बता देता हूँ कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि तमाम भर्तियों की रिलेटिव खबर आपको सबसे पहले मिलती है। और साथियों हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी नीचे दिया गया, आप उसके अंदर ज्वाइन हो सकते हो। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। और सभी अभ्यर्थी एक एक कमेंट जरूर करके बताना कि वीडियो कैसा लगा।